तो आज की इस वीडियों में बात करेंगे किसान 품 निधी योजणा का जो....... और कहां से किरा सकते हैं कितना पैसा वगर लगेगा, कि इसके पिछले वाले ही वीडियो में बता दिया है कि क्या, क्या लगेगा, कितना पैसा लगेगा ठो अगर आपने वे बीडियो नहीं देखा है तो जाके जरूर से देख लिजेगा क्योंकि बहुत से भाईएको को समझ नहीं आ रहा था तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं आ एक और वीडियो बना दिये जाए तो आज किस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि जो भी किसान भाई है वो किसान समान निधी योजना का जो KYC है यह KYC है वो कहां से जाके करा सकते हैं तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं वेना टाइम वेश्ट के लेकिन उसे पहले मैं आपको बता दूँ ध्यान से सुनिएगा चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा क्या है कि कोई भी आपको प्रोब्लम होगा तो इस चैनल पे आपको वीडियो मिल जाए यह भी सब कुछ आपको बताया जाएगा तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करके रख लिजेगा क्योंकि मैं आप लोगों का भाई हूं हमेसा ऐसे वीडियो आपको देता रहूंगा आप मुझे कॉल पर भी बात कर सकते हैं जो भी आपको प्रोब्लम ह रहूंगे वीडियो के माध्यम से तो आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा अब चली आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं जो भी किसान भाई है जिनका जिनका एक वाई सी नहीं हुआ है वह कहां पर करा सकते हैं जाकर करके कैसे कराना है और एक्सेस्बिलिटी क्या क्य अब क्या लगता है कीटना पैसे व्गरण लगते है इस वीडियो में फिर से मैं रिपीट कर दूंगा तो चली वीडियो सुरू करते हैं आपको बता देते हैं लेकिन अबी फिल हाल में बात करेंगे किसान भाई हो का कि किसान भाई कहां से जाकर करके कार सकते हैं EKय सी तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप simply किसान भाईयों को मैं बोल देना चाहता हूँ आपको कुछ जादा नहीं करना है जादा मैं time आपका नहीं लूँगा मैं आपको clear बता दू कि आपको गाउं में अपने गाउं में जो भी आपका गाउं है उसमें एक दो साइबर कैफे होता है मार्केट में होता है जो भी computer, laptop वगड़ा रखते हैं simply उनके पास ही आपको चले जाना है मतलब कहीं और नहीं जाना है मार्केट में जाना है आपके गाउं में भी अगर कोई computer वगड़ा रखा है तो वहाँ पे चले जाईए और जाने के बाद में उससे बोल दीजिएगा simply कि मेरा जो EKYC है वो कड़ाना है बहुत से लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि कहाँ पे जाना है तो आपको जादा कहीं नहीं जाना है आपको मार्केट में जाना है जो भी computer वगड़ा रखते है जी रोक्स वगड़ा करते है न उनकी पह जाएएगा simply आपका जो EKYC है वो complete कर देंगे और मैं बता दूँ अभी fingerprint वालों का नहीं चल रहा है अभी चल रहा है सिर्फ अधार card वालों का और 50 गुरुपिया मात्र 50 गुरुपिया आपको लेथे जाना है 25-30 रुपिया में आपका काम हो जाएगा 10-20 रुपिया बचेगा आप आराम से खाली जेगा और चले आईएगा तो यहीं पर बात किलियर करते हैं कि आप जाएए और आपका जो EKYC है कम्प्लीट हो जाएगा अभी घाबराने के कोई जरूरत है ने क्योंकि अभी एक देर महीना और यह KYC कम्प्लीट होगा तो मैं कहँगा कि जितना जल्दी हो सकै कर लिजे क्योंकि इंडियन गौर्णमेंट को अभी भी अपडेट कर देगा तो फिर आपको दीकत हो जाएगा तो जितना जल्दी हो सकै मेरे ख्याल से करा लिजे मिलते किस यगले वीडियो में तब ते के लिए जैहिंद वंदे मातरम तब ते के लिए नमस्कार